ओम शान्ति आज 29 मई 2021 हैं आज की मुर्ली में कहा बाबा ने कि जितना हम ज्ञान का मनन्चिंतन करेंगे उतना खुशी का पारा चरता जाएगा तो आज की स्लोगन में भी बाबा ने ज्ञानी तो आत्मा की निशानी बताई हैं सुनते हैं आज का स्लोगन समय पर दुख और धोके से बच कर सफल होने वाला ही ज्ञानी समझदार हैं हमेशा अंधकार के साथ अज्ञानता की तुलना की जाती है और रोशनी के साथ ज्ञान की तुलना की जाती है क्योंकि ज्ञान प्रकाश है और उस प्रकाश में सब कुछ सपश दिखाई पड़ता है और अज्ञानता अंधकार है इसलिए कुछ दिखाई नहीं पड़ता, confusion में रहते हैं, समझ नहीं आता कि अभी कहां कदम उठाए 24 गंटे की रातरी में तो फिर भी चंद्रमा निकल करके आता है, सितारे दिखाई पड़ती है, कुछ रोश्नी होते है परन्तो जब मन के अंधकार है अज्ञानता की, तो उसमें कोई रोश्नी का प्रकाश भी नहीं होता है किसी महान पुरुष ने कहा है, कि जो अज्ञानता है, उसमें घोर, दुख और सुख का अनभव होता है, और वो सुख धोखे का ही आधार होता है, temporary होती है तो उधारन के तौर पर मैं एक कहानी आपको सुनाना चाहती हूँ, बिल्ली और कबुतर की कहानी एक बार कबुतर दाना चुक रहे थे और उसके सामने बिल्ली आ जाती है बिल्ली को देखकर कबुतर बहुत घबरा जाता है और इसलिए उड़ना ही भूल जाता है इसी वज़े से वे अपने आखे बन कर लेता है आखे बन करते हुए उनको सुख की मैसुस्ता होती है कि बिल्ली अब मेरे सामने नहीं है किन्तु ये सुख धोखे के आधार से है टेंप्ररी है बिल्ली उसको फिर खाही जाती है कहने का भाव ये है कि जब हम अज्ञान अंधकार में हैं तो धोखे के वश हो जाते हैं परन्तु ज्यानितु आत्मा युक्ति-युक्त और योग-युक्त होने के कारण से कभी भी धोखे के वश नहीं होते धोखा माना अपने कमी-कमजोरियों के धोखे के वश होना ज्यानितु आत्मा समय पर अपने कमी-कमजोरियों को ज्यान और योग से खजानों से यूज करते हुए उसको खतम कर लेते हैं तो आईए, आज हम सारा दिन ये चेक करें, क्या मैं ज्ञानी तो आत्मा हूँ, क्या मैं समय पर अपने खजाने को शक्तियों को यूज कर रही हूँ, ताकि मैं सर्व धोखों से, दुखों से बचे रहूँ और सफलता को प्राप्त कर लो. ओम शान्ति